हाई गैस वेल्कम बैक आइख विरूंग टाocado सो कुछ महने पहले मैंने एक वीडियो बनाया था मिमस के बारे में कि इंडिया में मिमस नहीं तो विünde कोई कितना कमाते हैं कैसे ग्रो करते हैं कैसे प्रामोट करते हैं यह सब चीजों के बारे में तो बहुत लोग को वो वीडियो अच्छा लगा, अभी भी कमेंट्स आते हैं, हाला कि लोग अपना ही पेज का नेम लिखे चले जाते हैं, वो अलग बात है, फिर भी बहुत से लोग ऐसे भी थे जिनों ने पोचा कि अगर हम आज से ही शुरू करें, तो मिम्स पेजिस के लि मिम्स, मिम्स आपको फोटोशॉप की जुरूद नहीं है, या कोई एडिटिंग स्किल नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, आपको सिंपली कुछ एप्स को लेके, यूज करके, एंडरोड में ही, अपने फोन में ही, कैसे बनाना है, वो हम देखेंगे, ये एपल मिम्स उसका कुछ अलग फंडा है, बहुत ही यूनिक, तो उसको हम बात में देखेंगे, पहले हम मिम्स जन्रेटर को देखते हैं, और दोनों ही है, प्ले स्टोर में अवेलेबल है, देख सकते है, मिम्स जन्रेटर है, अल्मोस 10 मिलियन डाउनलोड, यू कैन सी, तो अभी म पॉपिलर में दिखा देता हूँ एक डेमो क्या करना यहां पर, यहां बहुत सारे आपको टेंपलेट दिख रहे होंगे, तो कोई भी एक टेंपलेट सेलेट कर लीजिए, तो मैं यह सेलेट करता हूँ, फर्स्ट वाला, देख सकते है, यह तो आपने बहुत बार देखा हो होगा बहुत से मेम्स पेजस पे, तो आपको क्या करना है, यहां पर जो दिख रहा है, टेफ एड़ टेक्स्ट उस पे क्लिक करिए, और यहां पर जो भी आपको पोस्ट करना है, वहाँ टाइप कर दीजिए, ठीके तो मैं ऐसे यहां पर टाइप कर देता हूँ, स्लीप एम, यहां नीचे लिख देते है, स्लीप एड ट्री एम, ओके, जो एक्चुली में रियालिटी है, बहुत सारे यूट्स की, आप सब लोग जानते होंगे, निबाने बीस, तो यहां पर आप टेक्स्ट को एडिट कर सकते है, और साथी साथ आप एक्स्ट्रा टेक्स्ट भी एड कर सकते है, देख सकते है, यहां से आप कुछ भी लिख सकते है, समझ लिजए आपका पेज का लिखना है इस इमेज के उपर, वो भी आप कर सकते है, तो यह कर के आप कही पे भी आपने रख दिया is watermark, यहां पर आप चाहे तो emojis, stickers लगा सकते है, तो में यह लगा देत यह इमेज आपके गैलरे में सेव हो जाएगा बाद में आप उसको अपने मिम्स पे चाहे तो फेस्बूक में हो या इंस्टाग्राम में हो इसली शेर कर सकते हैं सिंपल है गाइस अगर आप यहां पर साइड बार पर जाओगे तो आपको और भी कुछ ऑप्शन मिलेंगे और यहां पर देख सकते हैं वीडियो एंड जी आएप मिम्स तो यह आपको और एक अप्लिकेशन में डिरेट करेगा उनका ही और एक अप्लिकेशन है जहां पर आप एक और फरस्ट आप आपको औरने बहुत प्रस्ट अपर आपको एकोंट क्रेट करने बएगा है कंड कर लीजी ए प्रस है बस आप दालना नहीं तो आप अपने फेसबुक कoty करसकते और यहां हुआ किस्वरुट कर सकते हैं यहां साइन आप की जरुद इसलिए हैं क्योंक कही एकाउंट को popular बना सकते हैं आपको भी लोग फॉलौ करेंगे अगर आप अच्छे-च्छे मिम्स यहां पे पोस्ट करते हैं और औफ कोस्ट आस आप यहां पे देख सकते हैं फॉस्ट और आपको एक बेस लेना है इक इमेज लेना है उसके लिए यहां क्लिक करिए गाई उसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे category मिल जाएंगे, category वाइस बहुत सारे GIFs मिल जाएंगे, GIF बहुत ही आप बोल सकते हैं, engaging होते हैं, usually memes के industry में, तो मैं angry वाला कोई भी एक ले ले लेता हूं, देख सकते हैं बहुत सारे हैं, उसमें से मैं यह ले लेता हूं, click करते ह करेगा उस GIF को, तो देख सकते हैं, मैंने यह ले लिया है, यह बहुत ही popular है, आपने तो बहुत बार देखा होगा, तो यह लेने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिख रहे होंगे, अलग-अलग text के formats, जो जो भी चाहिए, आप यहाँ पर select कर लिजे, मैं यह bottom वाला ले my phone without permission, okay, that's right, and उसके बाद आपको यहाँ बहुत सारे motivation मिल जाते हैं, text का resize करने का, coloring करने का, उसका formatting, अलग-अलग आपको text type मिलते हैं, यहाँ यह सब करने के बाद, आप save मार दीजिए, ठीक है, और save मारने के बाद यहाँ पर उसका caption लिख सकते हैं, कुछ भी, वही जो आ आपने उपर लिखा है, वही आप लिख सकते हैं, hashtag डाल सकते हैं, लोगों को tag कर सकते हैं, यह सब करने के बाद, post मार दीजिए, और आपका meme इस community के अंदर ही post हो जाएगा, ओके, तो यह तो यहाँ पर हो गया, तो अभी आप बोलेंगे, कि हमें अपने memes page पे मतलब Instagram पे न आपको directly options मिल जाएंगे, आप कहीं पे भी share कर सकते हैं, WhatsApp हो, Facebook हो, Instagram हो, तो हर जगा आप share कर सकते हैं, easily guys, तो guys, यह वीडियो था बहुत ही easy way में अपने mobile में memes बनाने का guys, without any professional skills और editing skill, तो I hope कि आपको यह पसंद आया होगा, if yes, then hit the like button, share with your friends, and comment section में बताएं आपको कैसा watching, take care, bye, have a good day